खैरियत से होंगे। तो गाइस बेसिकली मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि दुनिया बहुत तेज़ से बदल रही है और जो पिछले मंथ्स में कुछ हलचल है वो भी आप लोग जानते हैं। तो गाइस इन सब चीज़ों में
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. TikTok star Ali Butt और sehar hayat में हुआ इंस्टाग्राम पर झगड़ा। हानिया आमिर और आसिम अजहर के बाद Tiktok Star Ali Butt और sehar hayat भी पब्लिकली एक दूसरे से लड़ रहे हैं। sehar hayat और ali butt TikTok का एक काफ़ी फेमस कपल था और दोनों की जोड़ी को काफ़ी पसंद किया जाता था। दोनों काफ़ी अरसे तक रिलेशनशिप में थे और दोनों ने अपने रिलेशनशिप को ऑफिशियल भी किया हुआ था। दोनों साथ में टिकटॉक वीडियोस बनाते नजर आते थे और दोनों टिकटॉक का एक काफ़ी फेमस कपल थे। मगर रिसेंटली दोनों का ब्रेकअप हो गया और ब्रेकअप के बाद दोनों एक दूसरे को पब्लिकली टारगेट कर रहे हैं। sehar hayat ने ali butt से ब्रेकअप के कुछ रोज़ बाद ही टिकटॉकर saif khan से मंगनी कर ली। sehar hayat का कहना था कि वो मूव ऑन कर चुकी हैं और saif khan के साथ रिलेशनशिप में हैं। जब उनके फ़ैन ने उनसे एक सवाल पूछा कि आप शादी कब कर रही हैं तो उन्होंने बताया कि वो saif khan के साथ बहुत जल्द शादी भी करने वाली हैं। sehar hayat ने saif khan के साथ अपने रिलेशनशिप को ऑफिशियल भी कर दिया। इसके बाद sehar hayat को काफ़ी मीन कमेंट्स आने लगे कि आप इतनी जल्दी मूव ऑन कर गई हैं और ali butt से ब्रेकअप के बाद एकदम saif khan से कैसे रिश्ता जोड़ लिया है। sehar hayat ने इन तमाम कमेंट्स पर जवाब देते हुए कहा कि मेरे लिए इज्जत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं ऐसे मर्द के साथ बिल्कुल नहीं रह सकती जो मुझे इज्जत ना देता हो। मोहब्बत और इज्जत में से मेरा चुनाव हमेशा इज्जत रहेगा। एक टॉक्सिक रिलेशनशिप के पीछे मैं अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। जो मर्द मुझे कभी इज्जत नहीं दे सकता वो मुझे कभी खुश भी नहीं रख सकता। मैं एक ऐसे रिलेशनशिप में कभी नहीं रहूंगी जिससे मेरी ज़िंदगी ख़राब हो। मेरे लिए मेरी खुशी सबसे इंपॉर्टेंट है और ali butt से ब्रेकअप मेरी ज़िंदगी का एक बेहतरीन फैसला है। आप सबको नहीं पता कि मैं किस अजियत से गुजरी हूँ, इसलिए बातें बनाना छोड़ दें। तो sehar hayat ने लिखते हुए ये कहा अपने फैंस को, जिसके बाद ali butt भी खामोश नहीं रहे। तो sehar hayat ने कहा कि ali butt के साथ उनका रिलेशन काफ़ी टॉक्सिक था। ali butt उन्हें इज्जत नहीं देते थे, जिसकी वजह से उन्होंने ali butt से ब्रेकअप कर लिया। ali butt भी इसके बाद खामोश नहीं रहे और एक पोस्ट लगाई अपने सोशल मीडिया पर, जिसमें उन्होंने लिखते हुए कहा कि हानिया आमिर की तरह विक्टिम कार्ड प्ले मत करो। और इसके बाद ali butt ने एक और पोस्ट लगाई जिसमें वो लिखते हुए कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं डूबते डूबते बच गया हूँ। ये पोस्ट दरअसल आसिम अजहर से इंस्पायर है। पिछले दिनों आसिम अजहर ने हानिया आमिर के लिए लिखते हुए कहा था, बाल बाल बच गया। और अब ali butt ने लिखते हुए कहा है, मैं डूबते डूबते बच गया। तो, तो ali butt को आसिम अजहर भी कहा जा रहा है और ali butt Asim Azhar की तरह कमेंट्स कर रहे हैं। ali butt का मजीद ये कहना है कि वो बहुत जल्द एक यूट्यूब वीडियो बनाएंगे जिसमें वो अपने फैंस को बताएंगे कि sehar hayat से उनका ब्रेकअप क्यों हुआ। sehar hayat लिखते हुए कहती हैं, लोगों की सिंपैथी लेना छोड़ दो और मुझे खुशी से रहने दो। आपको कैसा लगता था sehar hayat और ali butt का कपल, और क्या है कहना सोशल मीडिया पर होने वाली इन दोनों के बीच इस फाइट को लेकर? कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।